स्वागत है आप सबका t20 स्प्रिंग चैलेंज के मैच नंबर चार के अंदर। ये मुकाबला है एडिलेड स्ट्राइकर्स बनाम पर्थ स्कॉचर्स के बीच में, जो खेला जाएगा Karen Rolton Oval Adelaide के ऊपर। मैच टाइमिंग है सुबह के साढ़े नौ बजे। तो बहुत ही बढ़िया आपको यहाँ पे मैच देखने को मिलेगा, क्योंकि भाई साहब यहाँ पर जो WBBL की टीम वो आपको खेलती हुई दिखेगी एक डोमेस्टिक फॉर्मेट के अंदर। अभी देखिए इस स्टूडियो में डिस्कस क्या करेंगे। सबसे पहले पिच के बारे में बात करूंगा। इस वेन्यू के ऊपर दिन का दूसरा मैच है, पहले यहाँ पे एक मैच हो चुका होगा, उसके बाद ये मैच होने वाला है। तो बहुत से यहाँ पे पॉइंट्स ऐसे रहेंगे जो आप मैच दे देखते ऑब्जर्व करोगे। तो आप पिच के बारे में या तो मेरी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, मैं सुबह मैच देखूंगा उठ के। यहाँ पे पहले एक साढ़े पाँच बजे के आसपास मैच शुरू होगा और फिर उसके बाद ये मैच शुरू होने वाला है उसी पिच के ऊपर। तो ऑब्जर्वेशंस मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, खुद आप मैच देखते हुए नोट डाउन कर सकते हो। एंड फिर दोनों टीम्स के स्क्वाड के बारे में बात करेंगे, हर एक प्लेयर के स्टैट्स हैं, तो मज़ा आएगा, इंटरेस्टिंग वीडियो रहने वाली है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, फ़ायदा क्या है, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आएगी मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा। टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। pitch report देखते हैं तो Karen Rolton Oval Adelaide के ऊपर मैच है, जहां पर रिसेंटली पंद्रह नवंबर को मैच हुआ था Adelaide Strikers versus Sydney Thunder women का। एक सौ अठारह बना था उस मैच में छः विकेट के नुकसान पे। चेसिंग टीम उसको चेस कर गई अठारह ओवर के अंदर छः विकेट से, जो एडिलेड स्ट्राइकर्स ने चेस किया था होम टीम ने। इससे पहले वन फोर्टी एट बना पाँच विकेट के नुकसान पे, चेसिंग टीम ने इसको चेस कर लिया छः विकेट से, एक ओवर शेष रहते। वन फोर्टी एट बना, चेस नहीं हुआ। एक सौ सतहत्तर बना, सामने वाली टीम उनतीस पे दम तोड़ देती है। वन फिफ्टी फोर बना, ये चेस हो गया, दो बॉल रहते छः विकेट से। वन सेवेंटी नाइन बना, ये चेस नहीं हुआ। तो इस वेन्यू के ऊपर एडिलेड स्ट्राइकर्स को होम ग्राउंड है, ये मैच एडिलेड में हो रहा है। इन्होंने यहाँ पे बीस में से तेरह मैचेस जीते हैं, बहुत अच्छा रिकॉर्ड है। पर स्कॉचर्स यहाँ पे चार मैच खेली है, इनका भी भाई अद्भुत रिकॉर्ड है, चार के चार जीते हैं। बैटिंग फर्स्ट चौदह मैचेस जीते गए हैं पिछले चौबीस मुकाबलों में और दस मैचेस यहाँ पे चेस हुए हैं। और जो पिछला मैच था इस वेन्यू के ऊपर, उस मैच में तीन विकेट पेस ने निकाला था और सात विकेट यहाँ पे स्पिन ने निकाले थे। ओवरऑल विकेट कॉलम क्या कह रहा है, जो अभी तक पिछले यहाँ पे चौबीस मैचेस हुए हैं, पेसर्स ने एक सौ तैंतीस विकेट निकाला है, पहली पारी में सिक्सटी थ्री, दूसरी पारी के अंदर सत्तर। राइट आर्म पेसर एक सौ इकतीस विकेट है, लेफ्ट आर्म पेसर का दो विकेट है। स्पिनर्स के एक सौ दस विकेट है, पहली पारी में छप्पन, दूसरी पारी में चौवन, ऑफ स्पिनर्स छत्तीस, लेग स्पिनर्स बत्तीस and left arm orthodox spinners के यहाँ पे बाईस विकेट है। ये पिच की फोटो आप देख सकते हैं, ऐसी पिच यहाँ पर दिखती है। जो ये वेन्यू है Karen Rolton Oval, flat wicket होता है यहाँ का हमेशा। एंड ये देखो आप track. Most of the regular players are available for the Adelaide Strikers. Perth Scorchers में जो दो बहुत बड़े क्रिकेटर है, एमी एडगर और क्लोई एंसवर्थ अवेलेबल नहीं है ड्यू टू इंजरी। दोनों टीम्स ने आपस में बीस मैचेस खेले हैं, बीस में से बारह जीती है एडिलेड स्ट्राइकर्स, सात जीती है पर्थ स्कॉचर्स, एक मैच नो रिजल्ट गया है।
अब देखो ग्यारह देखते हैं, इसमें फ़ोटो नहीं लगा पाया मैं क्योंकि वीडियो देखो कब बन रही है, रात के ग्यारह दस बजे बन रही है, इक्कीस पचास हो रहा है, आपको टाइम दिख रहा हो तो लोकल, और मैच है सुबह साढ़े नौ बजे ये। अब मैं फ़ोटो वगैरह लगाता तो रात के बारह एक बज जाते ईजिली, तो इस वजह से मैं ये ग्यारह के अंदर फ़ोटो नहीं लगा रहा। सिर्फ पेरिस हॉल ओपन करती है, लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज है कैटी मैक के साथ, कीपिंग पेरिस हॉल करती है mostly. Ellie Johnston righty batter हैं, ब्रिगेड पैटरसन राइटी बल्लेबाज मिडिल ऑर्डर में खेलती है, Maddie Penna righty batter leg spinner, Amanda Wellington righty batter leg spinner, Jemma Barsby lefty बल्लेबाज और ऑफ स्पिन और लेफ्ट आर्म और दो स्पिन दोनों डालती है, दोनों हाथ से बॉलिंग करना जानती है ये। फिर आपको इलेनॉर लोरोसा दिखेंगी, left arm pacer plus lefty batter है। अनिशु मुशवांगवी लेग स्पिनर है। कर्टनी नियल आपको दिखेंगी राइट आर्म मीडियम। एंड फिर यहाँ आ जाएंगी मैगी क्लार्क जो अंडर नाइनटीन की सुपरस्टार है ऑस्ट्रेलिया की, right arm fast medium bowler है। इनके स्क्वाड में दो प्लेयर भी है। तो ये पर्थ स्कॉचर्स है। क्लॉय पिपारो कप्तान ओपन करती है ये इनिस मैकॉन के साथ, ये फ्रांस के लिए ओपन कर चुकी है एंड वीमेंस क्रिकेट के अंदर बहुत ही तगड़ी प्लेयर है, अटैकिंग अंदाज इसका खेलना, उसके सिवा कुछ नहीं जानती है। मैडी डार्क राइटी बल्लेबाज है। मकाया हिंकली आपको दिखेंगी, बहुत बड़ी क्रिकेटर है भी। Bhavi Tejchand righty batter plus slow cricketer है थोड़ी सी। Lily Mills righty batter and off spinner wicket taker के रूप में देखी जाती है। Rebecca McGrath righty batter off spinner, Joe Butcliffe righty batter right arm fast medium, Charis Baker left arm orthodox spinner है। स्टेला किम्बल के पास पेस है, यह है राइट आर्म फास्ट। शाई मनोलिनी ये आपको दिखेंगी लेग स्पिनर के रूप में, जो मिड फेस में बॉलिंग करती हैं मोस्टली। ये एडिलेड स्ट्राइकर्स के टी ट्वेंटी नंबर्स हैं, जैसे कि ब्रिगेड पैटरसन ने कुल मिला के एक सौ सत्तर मैच खेले हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट के अंदर, अठारह की एवरेज है इसकी, चौबीस सौ रन है, नाइन्टी सेवन का स्ट्राइक रेट है। कैटी मैक जो है फोटो में आपको दिख रही है, यही क्रिकेटर है, बहुत ही कमाल की प्लेयर है, छोटी हाइट है, टेक्निक भाई बड़ी कमाल की है इनकी। एक सौ बहत्तर मैचेस, चौबीस की औसत, तीन हज़ार के ऊपर रन, एक सौ पाँच का स्ट्राइक रेट है। एली जॉन्स्टन ने बारह मैचेस खेले और चौदह की एवरेज, एक सौ तेरह रन है, एक सौ सोलह का स्ट्राइक रेट है। मैडी बेना सत्तर मैच, आठ सौ सैंतीस रन, एक सौ दस का स्ट्राइक रेट, अट्ठाईस के एवरेज है। ये भी बहुत ही अद्भुत प्लेयर है, अटैकिंग अंदाज है। मैडी पेना के बाद अमांडा वेलिंगटन आती है, ढाई सौ मैचेस लगभग खेल चुकी है, तेरह सौ रन है। जेमा बार्सबी ने लगभग दो सौ मैच खेले हैं, पाँच सौ के आसपास रन हैं। बॉलिंग डिपार्टमेंट में देखते हैं, अमांडा वेलिंगटन भाई दो सौ तिरानवे विकेट है, सोलह का स्ट्राइक रेट है इस प्लेयर का। मैडी पेना के सोलह विकेट्स हैं एंड जेमा बार्सबी के डेढ़ सौ विकेट्स हैं, उन्नीस का स्ट्राइक रेट। मुशवांगी के पचास विकेट है, सोलह का स्ट्राइक रेट। तो ये जो तीन बॉलर्स हैं ना, वेलिंगटन, बार्सबी, मुशवांगी, इस टीम की जान शान आप कह सकते हो। इनके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है विकेट्स निकालने के लिए।
ब्रिगेड पैटरसन फॉर्म 88 13 48 32 18 5 47 0 14 0 8 12 इस तरह से रहा है। कैटी मैक 18 6 1 68 129 10 39 52 not out 12 33 4 इस तरह से फॉर्म है। थोड़ा सा concern but she is superstar. फिर आती है एली जॉन्स्टन दस फोर्टी टू पैंसठ नाबाद एक अट्ठाईस दस एक पाँच चालीस अड़तीस सात इस तरह से रहा है। मैडी बैना बारह रन जीरो विकेट, बावन रन तीन विकेट, सोलह रन जीरो विकेट, नौ रन जीरो विकेट। तो पार्ट टाइम ये एक आध दो डाल सकती है इस मैच में, बैटिंग से वैल्यू है। अमांडा वेलिंगटन को तो खैर क्या ही बात करूँ, सब कैप्टन करके आएंगे। पेरिस हॉल नीचे नंबर से इतने इंप्रेसिव नहीं है। जेमा बार्ड्स भी अट्ठाईस रन एक विकेट, चौदह रन तीन विकेट, अट्ठाईस रन दो विकेट, इंपॉर्टेंट प्लेयर, बहुत से लोग वाइस कैप्टन करेंगे, बात खत्म, आगे चलते हैं। एलेनोर लॉरोसा जीरो रन दो विकेट, तेरह रन एक विकेट, तीन विकेट, पचास रन एक विकेट, बावन रन दो विकेट, ये भी एक स्टार इन मेकिंग है। अनुषी मुस्वांगवी एक विकेट, तीन विकेट, तीन तीन एक एक, एक विकेट तो उसको मिल ही जाता है कैसे भी कर करा के। कर्टनी नियल जीरो एक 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 जीरो एक दो तीन एंड मैगी क्लार्क जीरो एक एक दो जीरो तीन तीन दो दो दो, ये भी ठीक ठाक बॉलर है, अपना हाथ जमाना चाहेगी यहाँ पर। तो नई गेंद कर्टनी नियल, लॉरसा मुस्वांगवी, मैगी क्लार्क डाल सकती हैं। डेथ में जो मुझे लग रहा है अमांडा वेलिंगटन, बार्ड्सवी एंड मैगी क्लार्क होंगी। और आर्टिकल पढ़ें न्यूज़, जो ये एडिलेड स्ट्राइकर्स की टीम है, इन्होंने क्या आर्टिकल लिखा था इन प्लेयर्स के बारे में, वो देखें एक बार। इससे होगा क्या यार, कुछ नहीं, बस आपको पता चलेगा इनकी टीम इनके बारे में क्या सोचती है, जो प्लेयर्स हैं ना इनके स्क्वाड में भी फ़िलहाल। ये देखो आप, उन्होंने क्या लिखा हुआ उनके बारे में। न्यूज़ कहाँ गई, बेइज्जती मत करो यार मेरी एरिया, बेइज्जती क्या करें, तेरी पहले बेइज्जती हो रखी है। तो उन्होंने सीधा सीधा लिखा है ये स्क्वाड है, बस बात खत्म। इन्होंने कुछ न्यूज़ वगैरह नहीं लिखी अच्छे से कि ये ये है, फलाना प्लेयर ऐसा है वैसा है, कुछ नहीं लिखा है इन्होंने। बट जो पर्थ स्कॉचर्स है उन्होंने तो भाई आर्टिकल ही पब्लिश नहीं किया, स्क्वाड ही डिक्लेयर नहीं किया था, अभी पता नहीं किया है नहीं, देखना पड़ेगा, नहीं किया। इनको फ़र्क ही नहीं पड़ता स्क्वाड से, ऐसी तैसी कराओ तुम जाके। इन्होंने कुछ नहीं लिखा। ये जो स्क्वाड मेरे को क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया की वेबसाइट से मिल गया। तो देखो पर्थ स्कॉचर्स यहाँ पे क्लोए पिपर ओपन करती है, इस टीम की कप्तान है, 151 मैचेस का एक्सपीरियंस है, 1100 के ऊपर रन है। एंड इंस मिकॉन 16 मैच में चौबीस की औसत, स्ट्राइक रेट अच्छा 113 का, 350 के आसपास रन है। मैडी डार्क कुल मिला के चौंतीस मैच खेला है, तेरह की औसत है, ढाई सौ के आसपास रन है, सौ का स्ट्राइक रेट है। एंड मक्का हेंकली ने चौंसठ मैच खेले, चौदह की एवरेज, साढ़े तीन सौ रन, इससे बहुत बेहतर प्लेयर है। लेले मिल्स ने इकतालीस मैच में तीस रन बनाए। अब देखते हैं बॉलिंग नंबर्स। तो ये देखो आप t20 फॉर्मेट के अंदर बॉलिंग में किसने क्या किया है।
स्टेला कैम्बल 49 मैचेस के अंदर कुल मिला के 23 विकेट्स है। एंड डिज़ाइनर भैया क्या कर रहे हो यार, मेरी ऐसी तैसी करवाओगे आप। लिली मिल्स के नाम सैंतीस विकेट है, बस आपको उतना ध्यान रखना है t20 फॉर्मेट के अंदर 41 गेम्स के अंदर WBBL में। क्लोय पिपारो 104 11 7 13 5 28 8 42 14 5 एंड इनसे मिकॉन इकतीस तीन दस एक पाँच पाँच जीरो, प्रॉपर हिटर है, लप्पे मारती हैं। Maddie Darke sixty seven five thirty nine five twelve I mean twenty two hundred and six not out twenty seven twenty three not out. तो इसका भी ठीक ठाक आपको योगदान देखने को मिल सकता है इस गेम में। मैडी डार्के का टच प्लेयर है, ज़्यादा अटैकिंग शॉट्स नहीं खेलती, गेम को चलाना जानती है। मका इंकली चौदह पाँच बासठ चौबीस तैंतीस तेईस उनचास पचास पच्चीस। भावी तेईचंद स्लो खेलती हैं वैसे। Lily Mills is wicket taker, दस रन दो विकेट पंद्रह रन एक विकेट इसका फॉर्म है, छः रन दो विकेट दो रन प्लस पाँच विकेट, अद्भुत प्लेयर है। रेबेका मैग्राथ <clears throat> तेरह रन, जू बटक्लिफ चार रन जीरो विकेट तेरह रन जीरो विकेट चौदह रन एक विकेट दस रन दो विकेट तीन रन जीरो विकेट दो रन एक विकेट। विद द बैट थोड़ी सी वैल्यू है, बॉल से आपको अच्छा खासा इसका रोल दिख सकता है, क्योंकि इस मैच में इनके स्क्वाड में टनेला पैशल नहीं है और दूसरी टीम में जा चुकी है, तो इस प्लेयर का रोल बढ़ सकता है। चैरिस बेकर तीन विकेट एक wicket zero wicket zero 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 एक एक एक। स्टेला कैम्बल का फॉर्म कंसर्न रहा है, ये सेम <clears throat> डार्सी ब्राउन की तरह पेस डालती हैं, विकेट मिला तो मिला, या तो पहले ओवर में इतनी वाइड नो बॉल डाल देती हैं फिर बॉलिंग ही नहीं मिलती। फॉर्म शाय मोनोलिनी एक जीरो दो जीरो जीरो एक। Starting over Campbell, Ju Butcliffe, Charis Baker, Lily Mills. ज़्यादातर में लिली मिल्स और बटक्लिफ का ज़्यादा रोल रहता है हमेशा। Matchups Katie Mack versus Lily Mills, तेईस बॉल सोलह रन, छः इनिंग्स के अंदर दो बार आउट किया, गजब का मैचअप है ये। कैम्बल ने इक्कीस गेंद में तीस रन देके पाँच पारी में एक बार आउट किया है। Bridget Patterson versus Lily Mills, पाँच इनिंग्स में दो बार आउट किया है, फिफ्टी नाइन बॉल में फिफ्टी फाइव रन देके। Maddie Penna versus Lily Mills, दस बॉल छः रन, दो इनिंग्स में एक बार आउट किया। अमांडा को भी बारह बॉलों में अठारह रन देके चार पारियों में एक बार आउट किया है। अब और तगड़े मैचअप आते हैं। Chloe Piparo versus Amanda Wellington, भैया दस बॉलों के अंदर तीन बार आउट किया, छः इनिंग्स के अंदर तीन रन देके। बार्सवी ने चार इनिंग्स में तीन बार आउट किया, पैंतीस बॉलों में छब्बीस रन देके। पिपारो को भैया दो प्लेयर से बहुत दिक्कत है। एंड यह है इंस एम सिक्योन या मैक्योन आप कह सकते हैं। Maddie Darke versus Wellington, sixty eight ball sixty one run, थोड़ा स्लो खेला है बट छः इनिंग्स में दो बार विकेट दिया है। Mackay Hinkley versus Wellington, sixty four ball thirty three run, छः इनिंग्स में दो बार आउट हुई है। मुशवांगवी ने इसको इकतीस बॉलों में सत्रह रन देके तीन पारी में दो बार आउट किया मकाई हैंकली को। लिली मिल्स का कोई मैचअप नहीं है ऐसा। एंड अट्ठाईस परसेंट जी एस टी फ्री आपको पता है कहाँ मिलता है, विजन के ऊपर स्मॉल लीग खेलने के लिए उनका बेस्ट एप्लीकेशन है। Common captain Amanda Wellington, Lily Mills अलग जाना है। Gemma Barsby, Katie Mack, Maddie Penna, Butcliffe को आप रोटेट कर सकते हैं। टीम बना लें फटाफट बिना देरी करें। भैया इतने सारे टैब ओपन है ना, दिमाग घूम गया मेरा।
कीपिंग में ब्रिगेड पैटरसन को सबसे पहले लीजिए। मैडी डार्क आपके पास एक बहुत अच्छी ऑप्शन है जो वैल्यू देके जा सकती है। अभी के लिए फ़िलहाल मैं कैटी मैक को लूँगा, पिपारो को फ़िलहाल मैं प्रीफर नहीं कर रहा due to the two matches of Wellington and लारासो को लूँगा मैं अच्छे फॉर्म में। एम एडगर अवेलेबल नहीं, बार्स भी हैं यहाँ से। एंड इस सेगमेंट से आप ले सकते हैं मुशवांगवी, Lily Mills, Pippa Clare is unavailable. But Cliff grand league के लिए आज से अच्छी पिक है, ये मेरे कंफर्म पिक है ही पहले ही, ठीक है। एंड आठ प्लेयर हो गए हैं मेरे। मैडी डार्क को ले लेता हूँ, नौ प्लेयर्स मैंने कंफर्म है, जनता ने नहीं लिया मैडी डार्क को, बारह सिलेक्शन परसेंटेज है। एंड यहाँ से मैं मोस्टली जाऊँगा, बाहर तो मुझे शायद ना खेले, इली जॉन्स्टन ट्राई कर सकते हो, hard hitter of the ball है, रेप्यूटेशन है इसकी भी थोड़ी बहुत, बट मैं भी ऐसे प्लेयर्स को प्रीफर करूँगा जो मेरे को शॉर्ट शॉर्ट वैल्यू दे जाए, जिसमें जू बटक्लिफ मेरे को वैल्यूबल एसेट लग रही है। एंड uh, कितने प्लेयर हो गए यार मेरे दोनों टीम से, ज़्यादा तो एडिलेड स्ट्राइकर्स हेवी टीम ही रहेगी। अब इसमें आप चाहे तो पिपारो को ले सकते हैं, ये दो प्लेयर्स कंफर्म है, यहाँ से मैडी डार्क कंफर्म है, और कौन है जो आपको और वैल्यू दे सकता है इस गेम के अंदर, यही है यार जो है इस गेम के अंदर। क्या टीम मैक, एली जॉन्स्टन भी है ठीक, बट चली तो चली, थोड़ा सा फॉर्म उसका कंसी नहीं रहा है। ये देखो आप, Ellie Johnston pure hit and miss type player है, दस बयालीस पैंसठ एक अट्ठाईस दस, और यही इसकी सबसे बड़ी दिक्कत है। बारह मैचेस में एक सौ तेरह रन है जो उसने खेले हैं, तो ये कहानी है भैया इसकी। तो मैं अभी फ़िलहाल इलेवन प्लेयर आप पे छोड़ रहा हूँ, कोई भी ले सकते हो, एक बॉलर ले लो चाहे फिर आप ऑलराउंडर ले लो। चलो अभी फ़िलहाल मैं ले लेता हूँ इसमें पिपारो को या फिर मकाई हिंकली को ले लेते हैं, देखते हैं क्या कर पाती है। कैप्टनसी में सबसे बड़ी ऑप्शन मिलेगी आपको अमांडा वेलिंगटन, वाइस कैप्टनसी में जेमा बार्स भी से बेहतर नहीं मिलने वाली है। और enjoy this game, see soon, मिलता हूँ आपसे टेलीग्राम के ऊपर। लिली मिल्स भी एक टॉप ऑप्शन है बॉलिंग फर्स्ट में, अगर पहले गेंदबाजी करती है पर्थ स्कॉचर्स की टीम। सी सून, जय हिंद, देखते रहिए Stats Guruji.